Hello friend, CG PSC HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलेगा हमारे यूट्यूब के द्वारा, हमारे जो कोचिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा छत्तीसगढ़ सहायक शिक्षक शिक्षक बैच का बहुत ही शानदार तरीके से तैयारी कराया जा रहा है, चाहे वो यूट्यूब के माध्यम से हो, चाहे आपके पेड बैच के माध्यम से या टेस्ट बैच के माध्यम से हो। तो चलिए उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग कंप्यूटर का प्रैक्टिस सेट नंबर एट लेके आ गए ना। अभी तक अगर आप प्रैक्टिस सेट नंबर वन से सेवन तक नहीं देखें या रिवीजन नहीं किया तो आप जरूर प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ रिवीजन कर लीजिएगा। आपको बहुत सारे सब्जेक्ट वहाँ मिल जाएंगे, चाहे हिंदी हो, अंग्रेजी हो, गणित हो, बहुत सारे सब्जेक्ट आपके वहाँ प्ले लिस्ट में जो करा चुके हो मिल जाएगा, तो देख लीजिएगा। चलेगा, एक बार शेयर कर दीजिए जितने लोग भी जुड़ गए हैं उन लोग। आपको प्रतिदिन हर क्लास में मैं बोलता हूँ शेयर करने के लिए, लेकिन आप लोग नहीं करते हो, पता नहीं क्या सोच के नहीं करते हो। चलिएगा, लाइव चैट ऑन कर लीजिए, लाइव चैट में आप लोग आंसर देते जाना है। और जिन लोग भी बैच ज्वाइन नहीं किए हैं ध्यान दीजिएगा, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। ये फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ आज से लेकर जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा तब तक के लिए आपका फीस है। आपका लगातार डेली क्लास आपका टेस्ट होता है, एक दिन वर्ग तीन का, एक दिन वर्ग दो का, ठीक है। तो देख लीजिएगा, जिनको भी बैच ज्वाइन नहीं किए होंगे या अभी जानकारी नहीं लिए होंगे तो ये मेरा नंबर है, पर्सनल नंबर है, बात कर लीजिएगा एक बार, बात करके, ठीक है, समझ लीजिएगा कैसे तैयारी करा रहे हैं आपका। अनिवार्य रूप से एक बार बात जरूर कीजिएगा जिन लोग भी नहीं किए होंगे, ताकि आप लोग का बाद में पछताना ना पड़े। चलिएगा, बहुत शानदार तरीके से जैसे व्यापम में पूछा जाता है क्वेश्चन, उसी पैटर्न में वही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को आपके सामने लेकर आए जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। कोई टाइम पास वाला क्वेश्चन है हाँ हम लोग नहीं कराते, आप हमारा पूरा प्ले लिस्ट चेक कर लीजिएगा। चलिएगा, बेहतरीन शानदार क्वेश्चन का सेट आपके सामने आ गया है। सबसे जनप्रिय सोलह बिट ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? तो सबसे लोगों में प्रिय कौन है ये बताना है आपको। C P M, Unix, M S DOS, T R S DOS. तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। नीचे लाइव चैट में आपको आंसर करना है, लाइव चैट ऑन कर लीजिए। चलिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, M S DOS. सभी को पता होगा सबसे जनप्रिय क्या है, एम एस डॉस है। साथ में एक एडिशनल जानकारी आपको मिला होगा, ये सोलह बिट वाला है, याद रखिएगा। जो M S dot operating system है वो सोलह बिट वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है जी। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, क्वेश्चन नंबर दूसरा, ओ सी आर का मतलब, ओ सी आर इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। Optical character recognition, optional character recognition, A और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर, फास्ट करेंगे। मौसम थोड़ा सा सही नहीं है, हो सकता है थोड़ा सा अब वो हो कटे बिडोट हो, देख लीजिएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, optical character recognition, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीसरा करेंगे। खाली स्थान कैरेक्टर प्रिंटर है जो एक समय में एक कैरेक्टर प्रिंट कर सकता है, मतलब एक समय ए बी करेगा या सी करेगा, ऐसे एक समय में केवल एक ही कैरेक्टर प्रिंट कर सकता है। Dot matrix printer, band printer, drum printer, inkjet printer. चलिए बता दीजिए, प्रिंटर के क्वेश्चन आता ही ना, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब option number A, dot matrix printer. याद रखिएगा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ये इंपैक्ट प्रिंटर भी बोलते हैं ना इसको। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौथा, ध्यान दीजिएगा आप लोग ने, जिन लोग का भी कुछ लोगों का इंस्टॉलमेंट वाला था ना फ़ीस, तो अब आपका पंद्रह दिन बीस दिन हो गया और आप एक बार जमा कर दीजिएगा ना अपना नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट। क्या हम लोग आपसे बहुत कम पैसा तो लेते हैं, तो हम लोग को भी देना पड़ जाता है, जो टाइपिंग वाले कंप्यूटर वाले इन सबको ना रेगुलर देना पड़ता है ना, तो थोड़ा ध्यान दे दीजिएगा। मैं पर्सनली आपको बार बार फ़ोन करके परेशान नहीं करते हम लोग, क्योंकि दो सौ चार सौ रुपये फीस रहता है, तो ध्यान दीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि सर लोग मांग नहीं रहे हैं तो मांगेंगे देंगे, ऐसा नहीं। आपको ईमानदारी दिखाना है, आपका बैच चल रहा है लगातार, आप देख ही रहे हैं, और जब तक पेपर नहीं होगा तब तक चलेगा, तो फीस को आप लोग जमा कर दीजिएगा ना। चलेगा, क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे, अल्टा विस्टा है, क्या है ये? प्रोग्राम है, विंडोज यूटिलिटी है, एंटीवायरस है, सर्च इंजन है। तो आपको जल्दी से बता दीजिए अल्टा विस्टा क्या है। तो क्या है इसका सही आंसर? बिल्कुल सही जवाब option number D search engine. याद रखेंगे जो अल्टा विस्टा है वो एक सर्च इंजन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, एक स्प्रेडशीट में डाटा कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है? लाइंस और स्पेस में, लेयर और प्लेनों में, ऊंचाई और चौड़ाई में, पंक्ति और स्तंभ में। तो जो स्प्रेडशीट रहता है, देखे होंगे डब्बा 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 रहता है, तो उसमें डाटा को कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है? तो जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, पंक्ति और स्तंभों में बटा होता है। ऐसे कैसे पंक्ति आता है, फिर स्तंभ, डब्बा डब्बा बन जाता है फिर वो, ठीक है, स्प्रेडशीट बोलते हो ना, एक्सेल में रहता है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां देखते हैं, इंटरनेट पर उपयोग किए जाने वाला प्रोटोकॉल है I E E E, T C P, A B C, P P P. तो जल्दी से बता दीजिए इंटरनेट पर उपयोग किए जाने वाला प्रोटोकॉल कौन सा है? तो आपको सभी को पता होगा, सभी लोग नेट चलाते हो, जानकारी होना ही चाहिए आपका। टी सी पी प्रोटोकॉल क्या होता है? जो नियम कानून बनाए जाते हैं ना, उन्हीं को बोला जाता है प्रोटोकॉल। तो कौन सा प्रोटोकॉल यूज किया जाता है? टीसीपी। याद रखेंगे इंटरनेट के लिए टीसीपी, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। एक डीवीडी की भंडारण क्षमता होती है, डीवीडी का बताना है आपको, ठीक है, फोर पॉइंट सेवन टेराबाइट या फोर पॉइंट सेवन के जी, या के जी नहीं के बी होना चाहिए, तब तो आदमी के जी करेगा तो ऐसे ही छोड़ देगा, के के जी में थोड़ी नापते, के B four point seven G B एवं अधिक उससे, या four point seven M B. तो बता दीजिए डीवीडी का क्या होता है, डीवीडी तो क्या होता है जी? बिल्कुल सही जवाब option number C four point seven G B होता है, याद रखेंगे इसको डीवीडी का। क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं, यह एक वेब ब्राउजर नहीं, कौन सा है वेब ब्राउजर नहीं? वेब ब्राउजर जानते हो ना आप लोग, जिसमें जाके आप लोग सफरिंग करते हो, उसमें जाने के बाद आपको सर्च इंजन मिलता है, गूगल मिलता है, जैसे ओपेरा हो गया, फायरफॉक्स हो गया, ये सब आपका वेब ब्राउजर के अंतर्गत आता है। तो कौन सा नहीं है? फायरफॉक्स, सफायर, ओपेरा, कैमिनो। तो दो ठो मैं बता दिया ये है करके, तो ये तो कट गया, इन दोनों में से बताइए कौन सा नहीं है पूछे ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सफायर, ये नहीं है, बाकी कैमिनो ये भी आपका किस क्या वेब ब्राउजर याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B sapphire. Next question करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, एक स्कैनर स्कैन करता है, तो क्या स्कैन करता है जी, जल्दी बता दीजिए। पिक्चर को, टेक्स्ट को, पिक्चर और टेक्स्ट दोनों को, या उपरोक्त में से कोई नहीं। देखो आप लोग स्कैनर किसके किसके घर में होगा, तो ध्यान दीजिएगा, आपके घर में अगर स्कैनर है तो आप स्कैन करते हो तो वो चित्र को भी ले लेता है, टेक्स्ट को भी लेता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पिक्चर और टेक्स्ट दोनों, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर आप आज पहला ये क्लास देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि लगातार आपको क्लासेस हो रहे हैं, ठीक है। 600-700 क्लासेस अपलोड हैं, आप चैनल में जाके देखिएगा। तो बेहतरीन तैयारी के आप लोग हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखें। और अगर आप बैच में रजिस्ट्रेशन नहीं कराएं तो टीचर भर्ती का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो जरूर रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, आंख मूंद के करा लीजिए। आपके जो भी परिचित वाले होंगे उनको भी बोलिए कि आप रजिस्ट्रेशन करा ले करके, क्योंकि आपका रिजल्ट रैंक टॉपर लिस्ट के थ्रू अगर आप तैयारी करेंगे तो लास्ट में आपको मिस्टेक नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दसवां दिख रहा है, चलिए बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में एक पेज पर संपूर्ण आइटम को चयन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? मतलब जितना स्क्रीन पर दिख रहा है एक साथ आपको सेलेक्ट करना है। Control A, control C, control X, control S, ठीक है। कंट्रोल एस सेव का है, कंट्रोल सी कॉपी का है, ये पेस्ट का है, ये बच गया हमारा ऑल सेलेक्ट का है। तो यही हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कंट्रोल ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पर है। एक ऑफलाइन डिवाइस है, तो कि क्या होता है ऑफलाइन डिवाइस बताइए। डिवाइस जो सीपीयू से कनेक्टेड नहीं है, डिवाइस जो सीपीयू से कनेक्टेड है, डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज डिवाइस या इनपुट आउटपुट डिवाइस, किसको ऑफलाइन डिवाइस बोलते हैं? नया क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, मजा आएगा, आएगा। ऐसे क्वेश्चनों का सेट हम आपको कराते हैं जो आपके डायरेक्ट टीचर भर्ती व्यापम लेवल के लिए इंपॉर्टेंट है ना। तो आप अगर सही जगह से आप क्वेश्चन देखते रहेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा ना। चलिए इसका सही आंसर बता दीजिए। बिल्कुल सही जवाब, जो सीपीयू से कनेक्ट नहीं हो तो उसको ऑफलाइन डिवाइस बोल देते हैं, जो सीपीयू से कनेक्ट रहता है उसको ऑनलाइन डिवाइस बोलते हैं, ठीक है। चलेगा क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। गीगा टीईपीएस किससे संबंधित है? गीगा टीपीएस क्या चीज़ का नापते हैं स्पीड को? माइक्रो कंप्यूटर का, मिनी कंप्यूटर का, मेनफ्रेम कंप्यूटर का, सुपर कंप्यूटर। तो इन चारों कंप्यूटर में से किसका हम लोग स्पीड गीगा टीपीएस से नापते हैं? जल्दी बताएंगे, लाइव चैट में आंसर कीजिए, सभी लोग आंसर कीजिए जी। चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, super computer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, किस जनरेशन में मल्टी प्रोग्रामिंग शुरू किया गया था? प्रथम जनरेशन, द्वितीय जनरेशन, तृतीय जनरेशन, चतुर्थ जनरेशन। चारों जनरेशन आप लोग पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो? पांचों जनरेशन पढ़ लेना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मल्टी प्रोग्रामिंग कब आया था? तो तीसरे जनरेशन में आया था, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, कंप्यूटर वायरस खाली स्थान के माध्यम से ट्रांसमिट होता है। Floppy disk, hard disk, computer memory, उपरोक्त सभी। चलिए बताइए, जो कंप्यूटर में वायरस होता है किसके माध्यम से फैलता है? इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। देखिए फ्लॉपी डिस्क भी लगाते हो आप, सीडी भी लगाते हो, तो अगर उसमें वायरस है तो आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाएगा। हार्ड डिस्क आप लगवाते हो तो उसमें भी वायरस है तो आपके कंप्यूटर में फैल जाएगा। या एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में हार्ड डिस्क लगाते हो, मेमोरी चिप को लगाते हो तो भी फैलता है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह करेंगे।
निम्नलिखित में कौन सा सर्च इंजन है? तो बताना है आपको सर्च इंजन कौन सा है। Internet Explorer, Flash, Google, Firefox. चलिए बता दीजिए जल्दी सर्च इंजन क्या होता है जिसमें आप जाके सर्च करते हो, तो किस पे करते हो? गूगल में करते हो ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गूगल। आपका ये फायरफॉक्स क्या है? ये आपका वेब ब्राउजर कहते हैं ना, इसके अंदर आपको आप क्या नहीं मिलता है? सर्च इंजन मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह करेंगे। इनमें से कौन सा उपकरण एनालॉग से डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग सिग्नल परिवर्तित करने के लिए कैपेबल है? Computer graphics, CPU, recorder, transducer. मतलब कौन एनालॉग को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में कौन परिवर्तित करता है सिग्नल को इंटरचेंज? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ट्रांसड्यूसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। इसको सर्वप्रथम I B P M P C virus के रूप में जाना जाता है। कौन सा को मानते हैं? क्रीपर को, घोस्ट बॉल को, ब्रेन को या केसकेट? कौन सा इसमें का वायरस जो वायरस आया था उसको सर्वप्रथम मानते हैं, बताइएगा। इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर सी ब्रेन। याद रखेंगे ब्रेन को मानते हैं सबसे पहला वायरस ना। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह करते हैं। डॉस का मतलब क्या होता है? तो फुल फॉर्म बता दीजिएगा, DOS, D O S, DOS क्या होता है? Drive out system, dry out system, disk operating system, disk operating series. तो इन दोनों में कंफ्यूजन होगा, चलिए बता दीजिए, पढ़े होंगे तो एक बार में पता होगा आपको, कंफ्यूजन नहीं होगा। Option number C disk operating system इसका फुल फॉर्म होता है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। बाई डिफॉल्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में कौन सा एक्सटेंशन दिया जाता है? जो देखिए डॉक्यूमेंट बोल रहा है, वर्ड डॉक्यूमेंट में dot E X T, dot com, dot D O C, इनमें से कोई नहीं। तो डॉक्यूमेंट है, पीडीएफ आप लोग जो खोलते हो पीडीएफ में क्या रहता है? <coughs> उसमें डॉट पी डी एफ रहता है, उसको नहीं बोल रहा, तो उसको जब खोलते हो आप बनाते हो उसको टाइप करके, जो टाइपिंग करते हो तो उसमें क्या रहता है? तो इसका सही answer option number C dot D O C रहता है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। निम्न में कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है? Mac O S, Xenix, P C DOS, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताना आपको कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको कोई भी उपयोग कर सकते हो, उसको ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम बोला जाता है। जल्दी से बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब उपरोक्त में से कोई नहीं, ये तीनों नहीं है ना, याद रखिएगा। आप क्या करें, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम में उस दिन कराया था, जैसे क्या लिनक्स, ठीक है, लिनक्स ये है आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सभी नहीं है ना, ध्यान रखिए। Mac O S, P C DOS, Xenix, ये तीनों नहीं है ना ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस करते हैं, ध्यान दीजिएगा आप पूरा अंतिम तक बने रहे करिए, डेली देखा करें आपको क्लास को, ठीक है। और जितने लोग हमारे बैच में रजिस्ट्रेशन नहीं करा जरूर करा लीजिएगा, अभी भी समय है, कोई लेट नहीं हुआ है ना। अगर आप आज भी ज्वाइन करते हो तो आपका जब तक पेपर नहीं हो, कई बार सिलेबस हम लोग कंप्लीट करा देंगे, पूरा जवाबदारी गारंटी लेते हैं आपका कि आपका बेहतरीन तैयारी आपको करा के देंगे। पूरे छत्तीसगढ़ में आप ढूंढ लीजिएगा, इस तरह से एकदम रणनीतिकता डेली कंटिन्यू आपके पढ़ाई को मेंटेन करके रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
चलेगा, इसका क्वेश्चन पढ़ लीजिए। निम्न में कौन सा न्यूनतम स्टोरेज क्षमता रखता है? DVD, CD, floppy disk, hard disk. तो सबसे न्यूनतम पूछा है, जल्दी से बता दीजिए, क्रम जमाने को भी आता है ना। तो सबसे न्यूनतम किसका रहता है? फ्लॉपी डिस्क का रहता है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस। खाली स्थान एक कंप्यूटर के साथ ऑडियो या साउंड या सिंथेसाइजिंग रिकॉर्डिंग प्लेबैक से डील करता है। Transducer, computer audio, animation, computer video. तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर करेंगे। इसका सही आंसर है option number B computer audio. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है? खाली स्थान एक वेबसाइट है जिससे जिससे हम फ्री में वीडियो शेयर और ऑनलाइन वीडियो देख सकते हैं। तो अभी आप देख रहे हो, फ्री में देख रहे हो ना, पैसा थोड़ी दिया इस वीडियो का। आपका जो पैसा लेते हो आपको डेली कंटिन्यूटी टेस्ट दे रहे हैं, उसका रैंक रिजल्ट टॉपर लिस्ट जारी कर रहे हैं, उसका ले रहे हैं थोड़ा बहुत। ठीक है, तो क्या हो जाता है, कौन सा वेबसाइट है? तो बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर ए यूट्यूब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस। लेजर प्रिंटर होता है, लाइन प्रिंटर होता है, पेज प्रिंटर होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है, बैंड प्रिंटर। तो आपको बताना है जो लेजर प्रिंटर होता है वो क्या होता है, जल्दी से बताइए, आंसर करेंगे लाइव चैट में। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, जो लेजर प्रिंटर होता है, पेज प्रिंटर होता है, एक ही बार में एक पेज को पूरा प्रिंट कर देते हैं ना। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस करेंगे। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से प्रिंट मुद्रित करने हेतु खाली स्थान का उपयोग किया जाता है, इंक, पाउडर, गर्मी, रिबन। तो जल्दी से बता दीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। चलिएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आंसर करेंगे। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम लोग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रिबन का यूज़ करते हैं। याद रखिएगा रिबन में क्या है, जो प्रहार करते जाते हैं और छपते जाता है, इसीलिए उसको इम्पैक्ट प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। इम्पैक्ट पड़ते जाता है फिर छपते जाता है पीछे पेज में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं। ब्लॉक का तात्पर्य है, ब्लॉक्स किसको बोलते हैं? बेसिक लॉक को, वेब लॉक को, बेबी लॉक को या बिगिन बिगिनर्स लॉक को। तो ब्लॉक बनाते देखो, तो ब्लॉक का तात्पर्य क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बे ब्लॉक को बोलते हैं ब्लॉक्स। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस करते हैं। सामान्यतः सीडी की अधिकतम स्टोरेज क्षमता क्या है? जो सीडी है, सीडी की स्टोरेज क्षमता क्या होता है? अभी हम लोग डीवीडी का पढ़े थे ना, फोर पॉइंट सेवन जी बी। ठीक है, तो आपको बताना है आप सीडी की अधिकतम क्षमता सौ एम बी, सात सौ एम बी, एक हज़ार चौबीस एम बी, दो हज़ार छप्पन एम बी। तो सीडी का कितना स्टोरेज क्षमता? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी सात सौ एम बी होता है। याद रखिएगा सीडी का स्टोरेज क्षमता सात सौ एम बी। आपको जमाने आता है ना, सभी को याद रख लेगा, C D, D V D, floppy disk और हार्ड डिस्क। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कर लेते हैं। निम्न का उपयोग करके हार्ड कॉपी तैयार किया जाता है। हार्ड कॉपी किससे तैयार करते हैं? टाइपराइटर का प्रयोग करके, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का प्रयोग करके, लेजर प्रिंटर का प्रयोग करके या उपरोक्त सभी। तो आपको बताना है निम्न में से किसका उपयोग करके हम लोग हार्ड कॉपी तैयार किया जाता है।
तो किसका उपयोग करते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी का प्रयोग कर सकते हैं। हम टाइपराइटर से टाइप करके निकाल सकते हैं, डॉट मैट्रिक प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं, लेजर प्रिंटर से भी प्रिंट कर सकते हैं। इन सभी का उपयोग करके हम लोग हार्ड कॉपी तैयार कर सकते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty nine, malicious software के लिए सामान्यतः कौन सा नाम उपयोग किया जाता है? तो मैलिशियस सॉफ्टवेयर के लिए कौन सा उपयोग करते हैं बताइएगा। Badware, malware, harmfulware, unethical ware. चलिए बता दीजिएगा मैलिशियस सॉफ्टवेयर के लिए कौन सा नाम यूज़ करते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मालवेयर। जो मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है उसको मालवेयर के नाम से भी जानते हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज का। क्वेश्चन नंबर तीस है, डेटा एवं जानकारी निम्न में अस्थायी रूप से संग्रह की जाती है। किसमें अस्थायी रूप से? डेटा बस, रोम, रैम या सीपीयू। तो किसमें अस्थायी रूप से संग्रहित करते हैं जल्दी बता दीजिए। और ध्यान दीजिए आप लोग डेली क्लास देखिए, इसीलिए आप क्लासेस कम हो जा रहा है, आप लोग ज़्यादा व्यू नहीं आ रहा, आप लोग शेयर नहीं करते और देखते नहीं हो, ठीक है। अगर बढ़िया से देखिए, क्लास डेली देखा करें, पंद्रह से बीस मिनट का समय तो लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे क्लास रहता है, तो कम से कम कुछ काम करो तो काम करते करते सुन लिया करो या बाद में भी देख लिया करो, लाइव नहीं देख पाते तो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रैम में याद रखिएगा जो अस्थायी रूप से संग्रहित होता है, ठीक है। तो आज की क्लास में ये थर्टी क्वेश्चन आपको कराए हैं, बहुत शानदार क्वेश्चन थे। और जिन लोग भी अभी तक नहीं देखे होंगे एक से लेकर सात तक, तो कंप्यूटर पूरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन करा रहे हैं। और जिन लोग भी नए होंगे चैनल में ध्यान दीजिएगा, बहुत शानदार तरीके से हम लोग तैयारी करा रहे हैं। एक बार रणनीति समझ लीजिएगा। अगर आप टीचर भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारे बैच से जरूर जुड़ना चाहिए, ठीक है। इससे बेहतर बैच आपको कहीं नहीं मिलेगा, पूरे छत्तीसगढ़ में ओपन चैलेंज दे रहे हैं, आपको ढूंढ लीजिएगा, जो आपका पूरा जवाबदारी ले जब तक पेपर नहीं होगा, क्योंकि इसका पेपर का भी कोई अता पता नहीं है, एक दो महीने और लग सकता है, तीन महीने और लग सकता है। तो ऐसे में बैच वाला ज्वाइन करेंगे आपका नुकसान हो जाएगा। तो हम लोग का ऐसा है कि आपका जब तक बैच नहीं चलेगा तब तक आपको एक भी दिन फ्री नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि रिजल्ट के लिए आपको कंटिन्यूटी बनाए रखना जरूरी है। तो देख लीजिएगा, सहायक शिक्षक का फोर नाइन्टी नाइन में, शिक्षक का फाइव नाइन्टी नाइन, ये पूरा फीस है ना आपका अनलिमिटेड, फिर एक रुपये भी नहीं लगता आपका, ठीक है। और दोनों बैच कराते हैं तो ट्रिपल नाइन में है। और जिन लोगों को फीस का भी दिक्कत होगा, मैं बार बार बोलता हूँ फीस के नाम से मत रुकिएगा। जिन लोग फीस के नाम से नहीं कराए होंगे आप मेरे से बात कर लीजिएगा, आपको सुविधा देते हैं हम लोग, हर प्रकार की सुविधा आपके लिए उपलब्ध है, ठीक है। चलिए एक बार शेयर कर दीजिए क्लास को जाते जाते, फिर मिलते हैं कल के बैच में। और इंग्लिश का टेस्ट डला हुआ उसको दिला लीजिएगा, सहायक शिक्षक में आज इंग्लिश का टेस्ट चल रहा है अभी, ठीक है। चलिए all the best, good night.